यहां पर हमारा माइक कराब हो गया और पॉब्लिक बीटिंग करना मुश्किल लगा जी बिलको ठीक बात है तो मैंने तोचा कि हम थोड़ा यूकी के बारे में आचीव कर ले और आप अपना पर्स्पेक्टर हमें बताई है हम आपको अपना पर्स्पेक्टर बताते है थोरी दिस्केशन करते हैं खीक बात है मैं सबस्का हो कि जब माइक खराब हो गया हम जो बात करेंगे वो रिकॉर्ड हो करके जाएगी तो रोग बैतर और अच्छा और अच्छा रिजल्ट आएगा और क्योंकि सोशल मीडिया से वेल कनेक्टेड है तो सब लोगों को जानकारी मि जीत रहा है एक जो क्यूटो है उसमें हम और आप लडाई में हैं और इस बार क्यूटो नाम कैसे जपान मालाई है यह क्यूटो क्यूटी जो प्रधान सांसर्थ है उन्हें सपना दिखाये था काशी के लोगों को के दुनिया की सबसे बेतर उप्सिटी बनेगी क्यूटो तो क्यूटो बनी नहीं बनी काशी की लोगी अत्या करेंगे और फिर बौट डालेंगे तो इस बार मन मर्जी नहीं चलनी है शीमारे आपकी बात और 140 क्रोलों की बात और समिनान की बात होगी और आपने देखा हम शबने देखा की यूपी को मरेंद्र मोदी जी ने तो जो अगनी भी या पोनी जितने से इर्वागी है और यह सब रोजगार नोकरी चाहते हैं वीजेपी ने जो जूटे सपने लिखाये थे इंवेट्मन भीट के जो जूटा सपना लिखाय थे लिवेंसेस्कों का एज जी पूंधी रहे लेगिन इन वहज़वानों को न नोकरी मिली न रोज़गा बिला आज ये खाली हाथ हैं तो इसके हमें और आप खिल बिलके जो आपने कहा जो इंडिया का बुदर कह रहा है कि तीर सार बच्छा के नोकरी जी जाएगी उस दिशा में हम लो काम करेंगा और पहली नोकरी पकी स्वीम जिसके माधियम से हर ग्रैजुएट को नोकरी का अधिकार बहतरीन प्रेनिंग और बैंक अकाउंट में को एक राफ होते स्टाइल के आपने नोट किया कि लोडी जी खटागर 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 को ने शुरू कर दी है ये आपके खटागर खट अधिके बारे मुझे आपके आपके आपने उनसे क्या सीखा नेता जी और उनके साथ के लोग बिल्कों जमीनी राफ़ीद करते रहे हाना कि नेता जी खुस्ती पहलवान और गाउं के थे आपके करते हो कुछटी नहीं कर पाये जीवन में क्यूकि मैं में बिल्टी स्बू को बोले गए हैं कि वो जमीन की बात को सुनस्किते हैं घर्दी पर जो लोग इनकी क्या भावना है उसको लेकर के वो आगे बहाना चाहते थे और आपका इस चेस से और इस शेर से आज का लगाब नहीं है जो इमोशनल कनेक्ट आपका इस शेर और शेर से हैं वो शाहिद औ और किसी राजनेतिक परिवार का नहीं होगा तो नेता जी से उनका हाड़ वोक और अपने लख्ष के लिए लगातार करम कते रहना जो गेर बराबरी की लड़ाई डॉक्टर रामन और रोया यहीं लड़े थे हाना कि हमारी आप की विचार धारा की तक्राव रहा लेकिन हम की भी पार्टी से बहुत करीम रही समाजवादियों के बट मुझे लगता है कि अब एक नई तरीके के पार्टरशिप बन ली है क्योंकि जो इस बार हमारा कोपरेशन है शायद पहले ऐसा कोपरेशन नहीं है मतलब बिलकुल सब जुड़ गया है सबसे अच्छा यह है कि ज तो यह नेचुरल अलाइंस है और नेचुरल अलाइंस इसलिए लोग प्रेशन कर रहे हैं कि वो चाहते है कि नौकरी और रोजगार मिले नौकरी और रोजगार मिले यह बड़ी भावना है कि हम से आप से यू करेट कर रहा है सबसे मारी बात मिल्दाइक की चोट सबसे जाजा इन लड़कों को लगती है हमारी तिंकिंग है और आप की भी है कि यह जो 22 लोगों को अरेंद्र मोदी जी ने पूरा दप्रा धन पकड़ा है उसको ठीक करने के लिए जो हमारे युगा है माताय बहने है उनको डायरेक्ट पैसा देना है यह जो लोगों के पास पैसा पहुंचने से जो अर्ध प्रवस्था को लाग मिलेगा मैं समस्ता हूं इनका भागी में बनेगा और देश के अर्ध प्रवस्था ही बैतर होगी यह जुरूरी स्कीम है कि इनके पैसा पहुंचे इससे थोड़ा बहुत जीवन इस तर इनका भी अच्छा हो नरेंद मोगी की डिबेट से की रखते है क्योंकि वो सच का सामना नहीं करता चाहता है पूरा उनका जूप का पुपारा है वो बीजेपी और बीजेपी के लोग मन मर्जी से चालते हैं अपनी मर्जी से चालते हैं और उनको लगता है कि दिसक जितने विशार एक उसरे को हम सुनेंगे और एक उसरे पर भरुता करेंगे उतना हमारा लोगतर मज्मूत होगा ये बीजेपी ये लोगों ने लगेवल हमारी जान को ख़तरा पैदा किया है और इसका नतीज़ दिख रहा है कि चाइना हमारी जमीन के अंदर आ गया ये बे प्रडक्शन होता है वो नहीं हो रहा है और पूरा पूरा एक्स्टॉर्शन एडी सीबिया ये लोग मतलब एक्स्टॉर्ट करने हैं कई बाद सुनने को मिल रहे हैं और सरकार सीकार नहीं कर रही है लगदा कि हमारी सीमा असुरुचित हो गई और ना चलके आसपास या सीम जो चीन से छू रही है वो बहुत असुरचित है तो चीन से जहां हमारा सीमाओ का खतरा है वहीं चीन से हमारे बजार को भी खतरा है तो कहीं ने कहीं हम लोगों को अपनी मैनिफेक्ट्रिंग एकोनुमी और मैनिफेक्ट्रिंग एकोनुमी को बढ़ाबा देना पड़ेगा और यह जो स्कीम है पहली नौकरी पफ्की और महारवक्ष्टी यह मैनुफ्रेक्ट्रिंग सिस्टम को एकोनॉमिक सिस्टम को जंप स्टार्ट करने के तरीक है। यह बहुत अच्छा जंप स्टार्ट होगा इसको अगर फ्कर्स हो करके, IIT, Polytechnic, Engineering Colleges को इन सब को एको सिस्टम में लाकरके, मैं समझता हूँ युगा नौजमाना को अच्छी नौकरी और रोजगार मिल पाएगा। और हमारा लक्ष है कि सब हर जात को भागेदारी मिले, स्पेस मिले, हर इंस्टिटूशन में, बिज्मस में, एजुकेशन के सिस्कम में, तो वो हमारा हम दोनों का लक्ष है। बिलकुल, और क्योंकि जो पात सभी दल कहते थे, आज इंडिया गड़बंदन कॉंग्रेस भी कह रही है, कि समाझ एक नहाए जरूरी है, जाती जहना जरूरी है, देश के लिए ये बड़ी चीज है, जो दुनिया में, अमरिका है, यूरोप है, अपने उन लोगों के मुनिका होगे इसमाँ, बहुत अचारा, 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 बहु झाल झाल